नमस्कार दोस्तों, चाइना की एक इनफेमस Debt Trap पॉलिसी के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, जहां पर चाइना दूसरे देश को भारी मात्रा में लोन देता है और जब दूसरा देश इस लोन को चुकाने में असमर्थ होता है तो चाइना अपनी टर्म्स एंड कंडीशन दूसरे देश के ऊपर रख देता है, जहां पर उस देश की सोवरेनिटी और टेरिटोरियल इंटेग्रिटी के ऊपर भी थ्रेट पहुंचाने का प्रयास चाइना द्वारा किया जाता है। इवन चाइना के द्वारा कई सारे देशों के अंदर जमीनों को लीज पे ले लिया गया है। दोस्तों, रिसेंटली एक भारत का पड़ोसी देश है Nepal, जो भारत का बहुत ही अच्छा दोस्त हुआ करता था। भारत और Nepal के बीच में कोई वीज़ा नॉर्म्स नहीं है, भारतीय लोग Nepal में इजीली जा पाते हैं। बट रिसेंटली पिछले एक दशक के अंदर Nepal और भारत के रिलेशन के बीच में कुछ कमजोरियां आई। उस बीच में Nepal ने अपनी दोस्ती को चाइना के साथ में बढ़ा लिया। ऐसी कंडीशन में चाइना ने अपनी Debt Trap diplomacy का शिकार अब Nepal को बना लिया है। रिसेंटली उसी का जवाब Nepal के द्वारा दिया जा रहा है। आप लोगों ने सुना होगा कि टिकटॉक ऐप के ऊपर रिसेंटली Nepal के द्वारा बैन लगाया जा रहा है। इवन रिसेंटली Nepal के द्वारा ही एक airport है, पोखरा airport. इस पोखरा airport के ऊपर एंटी करप्शन एजेंसी के द्वारा चेक करने की बात Nepal द्वारा की जा रही है। दोस्तों, किस तरीके से ये जो पोखरा airport है डेप्ट एंड ट्रैप डिप्लोमेसी का पार्ट है, किस तरीके से Nepal इस डेप्ट एंड ट्रैप डिप्लोमेसी के अंदर फंस चुका है, उन सारी चीजों को मैं Shubhendra Chouhan इस सेशन के अंदर डिस्कस करूंगा। बट उसके पहले आप लोग मेरे साथ में S R C ten Telegram group के ऊपर जुड़ सकते हो। मेरे क्लास की अपडेट, पीपीटी, पीडीएफ सब कुछ आपको S R C ten Telegram group के ऊपर मिल जाएगी। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप लोगों को UPSC CSE की तैयारी करना है तो आप लोग हमारे ऑफलाइन सेंटर को विजिट कर सकते हो। प्रयागराज और दिल्ली के अंदर ऑफलाइन सेंटर Unacademy के खुल चुके हैं। प्रयागराज के ऑफलाइन सेंटर के ऊपर पंद्रह दिसंबर से क्लासेज जो है वो शुरू हो जाएंगी। शुरुआत के सौ बच्चों को चालीस प्रतिशत तक का डिस्काउंट जो है वो दिया जाएगा। याद रखना, अगर आप काउंसलर से मिलते हो ऑफलाइन इंस्टीट्यूट पे जाके तो आपको वहां पर कहना पड़ेगा कि मेरे को S R C ten code लगाना है, जिसके बाद में आपके कोर्स के ऊपर आपको बीस प्रतिशत तक का डिस्काउंट जो है वो प्राप्त हो जाएगा। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप लोगों को ऑनलाइन इस कोर्स को लेना है तो ये नंबर है, इसके ऊपर आप कांटेक्ट कर सकते हो। और आपको ऑफलाइन हमारे सेंटर्स को विजिट करना है प्रयागराज के अंदर तो नीचे आपको एड्रेस देखने को मिल रहा है, तो आप इस एड्रेस को रीच आउट कर सकते हो। चलिए दोस्तों, अब समझने का प्रयास करते हैं यहाँ पे हुआ क्या। देखो, भारत का पड़ोसी देश है Nepal, जो कि हिमालय की गोद में बसा हुआ है। हिमालय की गोद में होने के कारण Nepal के अंदर प्राकृतिक सुंदरता काफी है, जिसके कारण से कई सारे लोग भारत से भी Nepal में घूमने जाते हैं। अब अगर मैं कहूं कि Nepal में घूमने जाना है तो आपके दिमाग में कौन सी जगह आएगी? घूम फिर के आपके दिमाग में एक ही जगह आएगी, that is Kathmandu, क्योंकि काठमांडू के अंदर कनेक्टिविटी अच्छी है, जिसके कारण से कई सारे लोग काठमांडू में घूमने जाते हैं।
Nepal को इसी टूरिज्म इकोनॉमी को और ज़्यादा डेवलप करना था, काठमांडू की तरह और नए शहर को बनाना था। ऐसी कंडीशन में पोखरा, जो कि Nepal का दूसरा सबसे बड़ा शहर है, इवन काफ़ी सुंदर शहर भी है, इस कारण से यहाँ पर टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए यहाँ पर एक एयरपोर्ट बनाने की बात पहली बार 1975 के अंदर की गई थी। उसके बाद में क्या हुआ, कई सारे लोगों ने यहाँ पर एयरपोर्ट बनाने से मना किया, कई सारे पॉलिटिकल अनरेस्ट देखने को मिले, इवन कई बार सरकारें गिर गई, तो कई बार Nepal के पास में पैसे ही नहीं थे इस एयरपोर्ट को बनाने के। Nepal के सामने मसीहा बन के 2014 के अंदर चाइना उभर के आता है और चाइना जो है वो Nepal को भारी मात्रा में फाइनेंस करता है पोखरा एयरपोर्ट को बनाने के लिए, जिसके बाद फाइनली 1 जनवरी 2023 के दिन ये एयरपोर्ट का इनॉग्रेशन किया जाता है और 5 जनवरी के दिन इसी पोखरा एयरपोर्ट को चाइना के द्वारा Belt and Road Initiative का पार्ट यूनिलेटरली घोषित कर दिया जाता है। यहां पर मैं एक और चीज ऐड करना चाहता हूं। देखो, चाइना के द्वारा जब Belt and Road Initiative का पार्ट पोखरा एयरपोर्ट को घोषित किया गया तो ये स्टेप काफी ज्यादा कंट्रोवर्सी पकड़ता है Nepal में, क्योंकि Nepal के अंदर इस एयरपोर्ट को बनाने की बात 1975 से चल रही है और Belt and Road Initiative 2013 में आया है। जब ये एयरपोर्ट बनने की शुरुआत हुई थी तब Belt and Road Initiative था ही नहीं। उसके बाद में जब 2023 में फाइनली ये एयरपोर्ट बनता है तो चाइना इसका पूरा क्रेडिट ले लेता है, क्योंकि इसे Belt and Road Initiative का पार्ट घोषित कर दिया जाता है। इवन अगर मैं कहूं कि यार कोई सा project Belt and Road Initiative का पार्ट है, आपके दिमाग में क्या इमेजिन हो रहा है कि यार वो चाइना के द्वारा बनाया गया होगा। इसी तरीके से चाइना के द्वारा पोखरा एयरपोर्ट को बनाने का पूरा क्रेडिट ले लिया गया। इतना ही नहीं, Belt and Road Initiative के अंदर हालांकि Nepal शामिल है, पर किस प्रोजेक्ट को Belt and Road Initiative के अंदर डालना है, किस प्रोजेक्ट को नहीं डालना है, उसके अंदर Nepal की मर्जी ली जानी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। पर यहाँ पर वो चीज़ नहीं की गई, जिसके कारण से काफ़ी सारी कंट्रोवर्सी Nepal के अंदर उभर के आई थी। इवन ये प्रोजेक्ट के अंदर केवल यही दिक्कत नहीं है, बल्कि ये प्रोजेक्ट पूरी तरीके से चाइना के जैसे दूसरे Belt and Road Initiative एक Debt Trap क्रिएट करते हैं, ठीक उसी तरीके से ये जो पोखरा एयरपोर्ट है वो भी Nepal के लिए एक Debt Trap क्रिएट कर चुका है, क्योंकि इस प्रोजेक्ट के अंदर काफी बड़े फ्लॉज हम लोगों को देखने को मिलते हैं। सबसे बड़ा फ्लॉ तो ये है कि ये प्रोजेक्ट बिल्कुल प्रैक्टिकल ही नहीं है। क्यों? क्योंकि 2000 इमेजिन करना, जनवरी 2023 को ये airport as a international airport inaugurate होता है और 6 महीने तक यहां पर कोई भी इंटरनेशनल फ्लाइट आती ही नहीं है। जून 2023 में पहली इंटरनेशनल फ्लाइट इस एयरपोर्ट के ऊपर लैंड करती है और इवन ये जो इंटरनेशनल फ्लाइट जून 2023 के अंदर लैंड करती है ये थी सिचुआन एयरलाइंस की, जो कि चाइनीज एयरलाइन है, और चाइना के एथलीट गुडविल टूर पे Nepal घूमने आए थे।
वही फ्लाइट ओरिजिनली काठमांडू में जा सकती थी, पर ताकि Nepal को लगे कि यार ये प्रोजेक्ट सक्सेसफुल प्रोजेक्ट है, इस कारण से चाइना ने इस एयरलाइन की फ्लाइट को लैंड किया था उस समय पर पोखरा एयरपोर्ट में। यानी कि अभी तक भी आप देखोगे तो ओरिजिनली इंटरनेशनल फ्लाइट बहुत ही कम मात्रा में पोखरा एयरपोर्ट के अंदर लैंड हो रही है, जिसके कारण से कोई रेवेन्यू पोखरा एयरपोर्ट के अंदर क्रिएट हो नहीं रहा। इवन ये जो पोखरा एयरपोर्ट बनाया गया था तो इस पोखरा एयरपोर्ट को बनाने के अंदर केवल फाइनेंस नहीं दिया गया था चाइना द्वारा, इवन चाइना की ही एक कंपनी है सी ए एम सी इंजीनियरिंग द्वारा, इनके द्वारा इसका पूरा टेंडर उठाया गया था और पूरी तरीके से ये एयरपोर्ट इन्होंने डेवलप किया था। अब इसे बहुत ध्यान से देखना मैं क्या कह रहा हूं कि यहां पर एक तरफ चाइना जो है वो इस प्रोजेक्ट को फाइनेंस कर रहा था, दूसरी तरफ इस प्रोजेक्ट को चाइना की ही एक सी एम सी कंपनी बना रही थी और सी एम सी कंपनी जब इस प्रोजेक्ट को बना रही थी तो जानबूझ करके महंगे सामान इस्तेमाल कर रही थी, पर वो जो सामान थे वो खराब क्वालिटी के थे चालू कंपनी के। ऐसी कंडीशन में भारी मात्रा में इस प्रोजेक्ट के अंदर पैसा लगता है, वो पैसा कौन देता है? चाइना देता है, और वो पैसा एज अ लोन Nepal के ऊपर क्रिएट होता जाता है और Nepal के ऊपर लोन जो है वो पाइलअप होता है और उसके बाद में जो एयरपोर्ट बनता है वो एयरपोर्ट की जो क्वालिटी है वो खराब निकलती है। इवन 20 से ज्यादा कंप्लेन इसकी क्वालिटी के ऊपर Nepal के पास में आई है और उसके बाद में Nepal के पास में कुछ आता है तो एक ये पूरी तरीके से डेड एयरपोर्ट, दूसरी तरफ भारी मात्रा में लोन। ये जो एयरपोर्ट है उसको मैं नंबर में बताऊं तो लगभग 216 मिलियन डॉलर का लोन Nepal के ऊपर चाइना द्वारा दिया जाता है केवल इस पोखरा एयरपोर्ट को बनाने के लिए। इस लोन का एनुअल इंटरेस्ट लगभग 3.2 मिलियन डॉलर Nepal को पे करना है, जिसके अंदर मेंटेनेंस कॉस्ट तो इंक्लूडेड ही नहीं है। इस पोखरा एयरपोर्ट को मेंटेन करने की कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा लगती है और ये एयरपोर्ट पूरी तरीके से एक लॉस मेकिंग एयरपोर्ट है और इस लॉस मेकिंग एयरपोर्ट में इतना भी पैसा नहीं निकलेगा जितना कि इसके मेंटेनेंस में पूरा हो पाए। ऐसी कंडीशन में Nepal को अपनी जेब से इस एयरपोर्ट को मेंटेन भी करना है, इसके लोन को भी चुकाना है और हर साल 3.2 मिलियन डॉलर का ब्याज भी चुकाना है, जो पूरी तरीके से एक चाइना की Debt Trap Diplomacy है। इसको अगर मैं कोरिलेशन में बताऊं ना तो आपने कभी श्रीलंका के हम्बनटोटा पोर्ट के बारे में सुना? अरे इसकी कहानी तो और जोरदार है। चाइना ने क्या किया था कि श्रीलंका को भारी मात्रा में लोन देके इस हम्बनटोटा पोर्ट को बनवाया था। हम्बनटोटा पोर्ट के लिए भारी मात्रा में लोन श्रीलंका ने चाइना से उठाया था। बाद में इसी पोर्ट को डेवलप भी चाइना की ही एक कंपनी द्वारा किया गया। बहुत महंगे रेट में ये पोर्ट बना और जब ये पोर्ट तैयार हो गया तो उसके बाद में इस पोर्ट के अंदर कोई ट्रैफिक आया ही नहीं, जिसके कारण से इस पोर्ट को मेंटेन करना भी मुश्किल हो जा रहा था। ऐसी कंडीशन में चाइना जो है वो श्रीलंका से बार बार लोन की वापसी मांग रहा था, पर श्रीलंका के पास में इस हम्बनटोटा पोर्ट से कोई पैसा जनरेट ही नहीं हो रहा था, उल्टा यहाँ पर लॉस हो रहा था। ऐसी कंडीशन में चाइना ने श्रीलंका के ऊपर एक प्रपोजल रखा, कहा कि एक काम करो, ये हम्बनटोटा पोर्ट है ये निन्यानवे साल के लिए हमको लीज पे दे दो। और श्रीलंका को अफसोस लगभग निन्यानवे साल के लिए ये पोर्ट जो है वो लीज पे देना पड़ा था, जो कि सीधे सीधे श्रीलंका जो कि एक देश है उसके ऊपर जो पोर्ट बना है वो किसी और देश के पास में है, जो कि श्रीलंका की सोवरेनिटी और टेरिटोरियल इंटेग्रिटी के खिलाफ है। इस तरीके से श्रीलंका इस हम्बनटोटा पोर्ट के जरिए चाइना के Debt Trap Diplomacy का पार्ट हो गया था। ठीक वही चीज आपको सिमिलैरिटी के अंदर पोखरा एयरपोर्ट के अंदर Nepal में अभी देखने को मिलेगी। इसी तरीके से लोन दिया गया, कोई ट्रैफिक वहां पे आ नहीं रहा है, मेंटेनेंस की कॉस्ट निकल नहीं रही है। ऐसी कंडीशन में आने वाले समय में हो सकता है कि Nepal को वो एयरपोर्ट जो है वो लीज पे देना पड़े। और सीधी सी बात है, इसकी वजह से भारी मात्रा में इंडिया को खतरा हो सकता है, क्योंकि इंडिया की बॉर्डर डायरेक्टली श्रीलंका और Nepal से जुड़ी हुई है। वहां पर चाइना के इंफ्रास्ट्रक्चर होना डायरेक्टली भारत की सोवरेनिटी के ऊपर थ्रेट है। रिसेंटली आप लोगों ने एक न्यूज़ सुनी होगी कि एक युआन वांग फाइव श्रीलंका के पोर्ट हम्बनटोटा पे चाइना द्वारा लाई गई थी, जिसके जरिए स्पाई जो है वो भारत के ऊपर किया जा सकता था चाइना की पोर्ट के, चाइना की शिप के द्वारा। ये क्यों हुआ? क्योंकि चाइना के पास में वो हम्बनटोटा पोर्ट लीज पे था। ठीक उसी तरीके से अगर पोखरा एयरपोर्ट आने वाले समय पे Nepal इसी तरीके से चाइना को लीज पे दे देगा तो उसकी वजह से भारत की सॉवरेनिटी और टेरिटोरियल इंटेग्रिटी के ऊपर भी थ्रेट आने वाले समय में महसूस हो सकता है। तो ये अपने आप में बहुत बड़ा कंसर्न का इशू है, कोई खुश होने वाली बात नहीं है। इवन चाइना का जो Belt and Road Initiative है वो इसी तरीके से फेमस है। चाइना के Belt and Road Initiative से इसी कारण से मलेशिया ने अपने आप को पीछे ले लिया था, क्योंकि जो चाइना के द्वारा प्रोजेक्ट मलेशिया के अंदर बनाए जा रहे थे उस प्रोजेक्ट को भी इसी तरीके से इन्फ्लेटेड कॉस्ट के अंदर बनाया जा रहा था और पूरी तरीके से मलेशिया को Debt Trap Diplomacy का पार्ट बनाने का प्रयास चाइना द्वारा किया जा रहा था, पर मलेशिया पहले ही सतर्क हो गया और अपने आप को Belt and Road Initiative से बाहर निकाल लिया। इवन इटली के द्वारा, इटली के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था। इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो मेरे द्वारा बनाई गई है Pathfinder चैनल के ऊपर, आप वहां पर इसे देख सकते हो। ठीक है दोस्तों, I hope आपको पूरा टॉपिक समझ में आया होगा। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करना, लेक्चर बहुत अच्छा लगा हो तो नीचे एस आर सी टेन कमेंट करना। अगर आप लोग को UPSC CSE की तैयारी करना है आप लोग बिल्कुल से कर सकते हो। आप लोग कोड यूज कर सकते हो एस आर सी टेन, जिसके बाद में आप लोगों को मेरे द्वारा वन ऑन वन मेंटरशिप, साथ में आपको highest amount of discount Unacademy के ऊपर अवेल हो जाएंगे। ठीक है।